कि चलो आज ना हम करेंगे स्रिफ एक ही टॉपिक कोई कुश्चन नहीं कर रहे हैं that is हम यह सीखेंगे पहले के भाई साब अबनॉर्मल लॉस क्या होता है और ठीक है ना अबनॉर्मल लॉस और एक होता है हमारा नॉर्मल लॉस इन दोनों में ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं सीखना है आपको अब सेमिस्टर चार में जाएंगे तो उसके इंदर बहुत बड़ा मेजर रूल रहता है सिर्फ इन दोनों टॉपिक के उपर आपके पंदर नुमर के कुशन आ जाते हैं थियोरिनी प्राक्टिकल कुशन जो प्रॉसेस अकाउंट के अंदर होता है तो एबनॉर्मल और नॉर्मल देखो जैसे फॉर एक्जामपल कुछ ऐसे काम होते हैं एक्जामपल अगर मैं मैं एक एक्जामपल लूँ मालेते हैं अब थो मदेडी में दूदेशने में ब लेकर निकला और वह बेचने को निकल और उसके मान लेते हैं कि हर किसी को दूद बेचेगा हुआ तो उसके कितने customer है 10 customer है 10 customer को बेचना है तो हर एक customer को इसने सोचा कि मैं एक-एक kilo बेच दूँआ लेकिन पहले customer को जब उसने दिया तो पूरा 1 kg दिया दूसरे को दिया तो 1 kg दिया अब 1 kg का मतलब 1 kg नहीं है क्योंकि जब घर पे कोई आता है समान देने के लिए तो हम अपनी मनमानी चलाते है दुकान पे जैसे जाओगे तो दुकान वालों के हिसाब से चलोगे घर पे अपने कई वार आप फेरी वाले वागर ऐसे लोगे समान देखना लेने की तो फिर उसको उस तरीके से ट्रीट नहीं करोगे जैसे कि आप शोरूम वाले से बात करोगे ठीक है भाई देना है तो दे देनी तो जा भाई अपना बांद और निकल यहां से ऐसे दूदु वाला है का भिया एक किलो कसम थोड़ी खा रखे एक रुपए थोड़ा तो एक्स्ट्रा दे दो तो वो एक्स्ट्रा जरूर मांगेंगे अब तो खेर मदर डेरी पैकेट और यह सारी चीज़े आगे जो कि होज़ा दा हानिकारग भी है लेकिन अब मजबूरी है वैसे गाओं वगरे में अभी भी यही चलता है पैकेट पैकेट का कोई ट्रेंट नहीं है वहाँ पे तो अब एक किलो नाप दिया उसने फिर वो उमीद करते हैं कि थोड़ा और तो अगर मान लेते हैं कि 10-10 ग्राम या 20-20 ग्राम भी सब को दिया ठीक है 20-20 ग्राम भी सब को दिया तो दस वे तक आते आते 200 ग्राम तो उसके ऐसे फ्री में बट गए जिसकी कोई गिंती नहीं है और लास्ट वाले को सिर्फ और सिर्फ कितना ग्राम मिल पाएगा 800 ग्राम ही मिल पाएगा आप समझ़ों इस बात को और यह ऐसा नहीं है कि एक दिन होगा यह रूटीन का है यानि अगर इससे 10 किलो पूरे दूद बेचने है तो 10 के वदले से 10.5 किलो लेके निकलना चाहिए और यहां से छोड़ो यह तो है साथ के साथ कैसे भी लेके आएगा थोड़ा खुद भी किरा देगा कहीं ना कहीं निकालने में थोड़ा से इधर हो गया उधर हो गया तो ऐसे सिचुएशन में यह जो लॉस है यह नॉर्मल लॉस है अब मान लो वो 10 रूपे किलो दूद लाता है और अगर 10 किलो कस्टोमर को बेचता है वो तो एक्चुल में कस्टोमर को 10 केजी नहीं बेच पा रहा हुआ 10 से कम ही बेच पा रहा है तो अगर 10 रूपे किलो दूद है तो मैं मान लेता हूँ के कंपनी नोन प्रॉफिट और्गनाइजेशन है एक रूपे भी नहीं कम हाएगी तो अगर वो 10 रूपे किलो ही बेच दे दूद को तो नुकसान नहीं कूँ नुकसान है क्योंकि यह 10 किलो दूद लेकि 10 किलो बेच ही नहीं पाएगा कम ही पा रहा है तो इसका मतलब इसे 10 किलो की जगह पर मान लेते हैं ग्यारा रुपए हर किसी से अगर मैं वसूलता हूं तो मेरा हिसाब करता हूं तो यह जो दस-दस ग्राम जो यह मांग रहे थे ना फाल्टू तो दूद का कीमत दस रुपए से जो ग्यारा हुआ ने इसके जिम्मा दारह यही है यानि अगर प्राइज आपको नॉर्मल लॉस हो रहा है यह लॉस कौन सा है नॉर्मल है जो की रूटीन नीचर गया है ऐसे लॉस के केस में जो नुकसान हुआ वो दुकानदार तो नहीं बियर कर रहा उसमें तो जट से क्या करा रेट बढ़ा दिया और वो रेट किसके उपर स्पर्त हो गया यानि स्वेस में नॉर्मल लॉस जब भी होता है न इसमें पूरी की भागी दारी किसकी होती है ग्रहाक्य ही बिजनसनें का कोई लॉस नहीं होता है कभी है तो नॉर्मल लॉस वह लॉस है जो की रूटीन नीचर का है जैसकि Keepingavat S mushrooms में give one होता है और जर्नलिह आपको नॉर्मल लॉस ऑल्वेस गीवन होगा कि ये नॉर्मल लॉस है तो नॉर्मल लॉस में कभी भी नुकसान होता ही नहीं है तो इसलिए हम इसको क्या करते हैं फुल लिख देते हैं पूरा का पूरा ही जो है वो कस्टुमर पर बियर किया जाएगा इसलिए हम profit and loss के debit side में as a loss क्योंकि profit and loss के debit side में लिखेंगे तो नुकसान है और मैं कहा रहा हूँ normal loss में नुकसान नहीं होता तो और ये वाला जो trading account है इधर loss थोड़ी इधर तो loading निकाल के भी खा देते पूरा का पूरा जो भी है ठीक है तो इसलिए नॉर्मन लॉस हमारा कभी भी न प्रांच अड़्जस्मेंट का पीएंडल वाले portion में नहीं है समझ रहे हैं बात करें यहां तक समझ मैं है लेकिन abnormal loss के scenario अलग है मान लेते हैं मैं 10 किलो दूद लेके निकला और रास्ते में मान लेते हैं कि मैं साइकल पे लेके निकला था और एक बाइक वाले से टकर लग गई और मेरा 9 किलो दूद गिर गया अब फाइनली मैंने बहुत चलिया आज सबको मना कर देते हैं एक कस्टमर को दे के चले जाते हैं और इस कस्टमर को बोलू भाई 10 या 11 जो रेट है वहीन देखा तो यानि जो नुक्सान हुआ ये वाला और ये ड्रैगुलर न हहोगा डेली मेरी और बाइक की टककर न होने वाली है ठीक है ना ये डेली नहीं होगी तो ऐसा loss जो की irregular nature का है, तो इसको मुझे ही bear करना है, तो इसलिए हम इसका loading यहाँ पे लिख देते हैं और उसका loss जो है बचा हुआ हो, वो पीम दिल के लिखा जाता है, तो sir, abnormal loss कहसे पहचाना जाए, कुछ एक word है, जैसे की आपका goods preferred लिखा हो, loss by fire लिखा हो, loss by theft लिखा हो, loss in transit लिखा हो, ट्रांजिट भी होता है, लेकिन इसके अंदर कई बार होता भी है और कई बार नहीं होता है, और shortage लिखा हो, तो यह सभी के सभी हमारे abnormal loss है, loss in transit अगर आपको insurance claim मिल रहा है, क्योंकि हमेशा आप insurance उसी का करवाते हैं, जो अनिस्चित है, नॉर्मल तो भाई निस्चित है, यह होना पक्का है, लेकिन अनिस्चित का मतलब क्या है, कि शायद कभी कभी हो जाए, तो जो चीज़े आपका fix नहीं है, uncertain है, उसके लिए हमन insurance कराया होगा, मैंने बोला कि मेरा loss in transit है, और suppose मैं खुद बोल देता हूँ, यह weight है, ठीक है, weight का मेरा loss in transit हुआ, और इसके बदले मुझे 200 रुपे का insurance claim मिला है, तो अगर मैं यह 200 रुपे की claim की बात आपसे नहीं करता, तब तक यह तो normal लग रहा है, और जैसे ही मैंने बो तो यह कुछ एक word है, जो कि आपको question में देखने को मिल रहा होगा, और इसे कौन सा loss मानेंगे आप, always abnormal, इस पर star बना दिया कि वो question पर depend करेगा, normal loss के अंदर हमेशा normal loss given होगा, sir accounting treatment की अगर बात करें, तो क्या होगा, इस वाले का accounting treatment दो जगह चली जाती है, है न, sir दो जगह कहा जाता है, एक loading का part चला जाता है, loading चला जाता है, जिससे मैं बोल सकता हूँ, trading account बोल देता हूँ, समझाने के लिए, ठीक है, loading account कहा चले गया, यह, trading account, यानि उपर जहां loading निकालते हैं, इसकी एक और entry जाएगी, balance, balance, जो बचेगा, balance कहा चले जाएगा, हमारा profit and loss में, balance कैसे निकालेंगे, वो आपको अच्छे से पता है, जैसे कि 10 रुपे का समान है, मैं 12 में बेच रहा हूँ, तो 2 रुपे loading तो आगे है, trading में, और 10 रुपे जो था, वो पूरा नुकसान ही हो गया, एक तरीके से, वो पहुंच गया हमारा profit, समझ रहे हैं माता हूँ, लेकि cover कर लेता है, तो इसलिए, normal loss का सर्फ और सर्फ आपको एक ही entry करना है, loading, loading भी नहीं, sorry, जो full होगा, वो full amount, full amount या total amount कह लो, कहां दिखा देंगे सरा, आप trading में, आप दिखा देंगे trading, ठीक है न, यह treatment रहेगा, हमारा normal loss का, और abnormal loss का, last class के अंदर, हमने एक entry transit वाला भी देखा था, goods से transit, अगर हम समान भीज रहे हैं, तो हमें फरागी नहीं पड़ता के transit का मतलब क्या है, लेकिन अगर हमारे पास समान आ रहा है, तो वो transit closing stock के अंदर भी आएगा, और goods sent के अंदर भी दिखेगा वो अलग से, साइध आपने अगर question 20-25 तक दे रखे थे, तो अगर देखा होगा, तो आया होगा कहीं ना कहीं, और ये वाले तो आपको maximum question में मिल जाएगा, normal loss और abnormal loss, good evening, यहां तक clear होगा normal loss, abnormal loss, तो यह था हमारा एक छोटा सा, कि branch account में normal और abnormal का क्या treatment होगा, बाकि हर जगा अपने अपने अलग-अलग treatment होते हैं, जैसे आपने 16 में बोला कि ऐसा कुछ है, तो मैं 16 question एक बार कर देता हूँ, ठीक है? एक तो हम बना लेते हैं, simply branch stock account, ज्यादा बड़ा बंदा नहीं है यह हाला भी, क्या इसमें debtor बन रहा है, जो जो ज़रत होगा सिर्फ वहीं बनाएंगे, सेमेस्टर वन वाले बच्चों को न, जैसे अभी कुछ बच्चों को message आप में से भी किसी के पास आया होगा message, ठीक है, TUSOL के side से, तो message किया है, भी शायद ना आया हो या आप में से किसी जो SOL के बच्चे है, ठीक है, तो उसके अंदर क्या है, बहुत बच्चों को message कर रहे हैं, तो बहुत बच्चों को यह नहीं पता कि उनके exam है, और तो बोलते हैं, हमारे exam तो अभी होंगे, time लगे अभी तो admission नहीं लिया है, ठीक है, तो ऐसे एक बच्चे नहीं है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, कि भाई, जिनको यहीं नहीं पता कि उनकी date sheet भी आ गई, और कल से मोक स्टार्टे ना, परसो से, और मोक नहीं देंगे ना, तो आपकी responsibility है कि भाई, बता दो उनको, कि भाई, मोक नहीं दोगे ना, तो fail हो जाओगे, नहीं, तो मोक है भी, मोक का मतलब, आप दे दें, चाहे ना दे फरक नहीं पड़ेगा, नहीं अभी, वो मोक का ही दिया होगा, शायद मेरे हिसाब से, अभी मैंने देखा नहीं exact, जो paper होगा, उसकी date sheet तो अलग से ही पूरी आ जाएगी, कि भाई, इस दिन इतने बज़े, इतने बज़े paper होगा, और पूरा paper ना, mcq-based होगा, बह ठीक है ना, और पूरा answer कई बार लिखके भी देखना, क्या answer देगा, वो आपको भी नहीं समझ आएगा, कि क्या दे दिया, आप एक question कर और पूरा लिख दो उसको, तब भी नहीं बता पाएगा, तो आपको आना बहुत जरूरी है, और पास होना इसमें mandatory है, अगर पास नह आ रहे हैं, एक तो online mock होगा, कोई camera की कोई जरूरत नहीं है, पहले बता दू, बोलने आले बोलेंगे camera चाहिए, यह चाहिए, बस आपको आना चाहिए, like open book है, आपके सामने, किताब, लेकिन timing के साथ साथ आपको deposit करना है, कुछ बच्चे क्या करते हैं, सोचते हैं, timing चले गया, और फिर सोचने deposit कर दिया, मैंने बता दिया, तो वो absence हो जाता है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना, हाँ, theory subject, definitely आपको Google का help, जहां से भी help मिले, मिल जाएगा, उसमें कोई दोराए नहीं है, लेकिन practical subject में नहीं मिलेगा, इसका तो आपको आना जरूरी है, सभी का पेपर एक ही जैसा होगा, किसी का भी पेपर अलग नहीं होगा, कहीं ऐसा सोचो, set A आ गया, set B आ गया, हाँ, नहीं, honors प्रोग्राम की timing अलग होगी, जैसे last year का अगर मैं बताऊ ना, तो honors वालों का timing था 9 बज़े, और प्रोग्राम वालों का timing था, धाई या 3 बज़े, जो काफी सारे multiple questions, repeat होते हैं, काफी सारे multiple questions, repeat होते हैं, और यह जो है, मोग test वाला system, मान के चलो सरिफ NEP वालों के लिए है, जो CBSS वाले पुराने थे न, उनका नहीं है, वैसे यह system मुझे नहीं लगता जादे दिन तक, regular के अंदर तो internal हो जाता है, इसमें होता नहीं, उनका internal ह हो जाता है, और खतम हो जाता है, लेकिन आप लोगों का फसादी है, इसमें, फालतू फंड में, कि मोग test लेंगे, यह लेंगे, वो लेंगे, और आपको इपता है, कैसे दिया जा रहा है, मोग test और जितने भी test आप दोगे ना, तो ध्यान डखना, सबूत जरूरू डखना जट से जूट बोल देते हैं, कि आपने paper नहीं दिया, तो यह बोल देते हैं, बहुत जल्दी आपने paper उपर नहीं दिया, आप इसलिए, चलो सर, कहता है, कॉलकता, इन्वोइस, गुट्स, ब्रांच, मुम्बई, और 50%, ठीक है, assignment 27 से है, और यह सिर्फ और सिर्फ है, SOL वाले बच्चों के लिए, regular के लिए, और NCWeb के लिए, नहीं है, उनका अलग assignment चल रहा है, और हो भी गया होगा, कहता है, भया, cost प्लस 50% पर सारी काम का चलने वाला है, और cost प्लस 50% बोले, तो IP के उपर अगर मैं बोलू, तो 1 by 3 हो तो 50% from the following particular branch stock, branch adjustment, तो इन दो सब्दों से पता चल गया, कि यह है, बाकि इसको आप same question को ना, एक बार, उससे भी करके देखना, कौन से वाले, debtor system वाले से branch account बनाते, answer क्या रहेगा, same आएगा, आपका, कहता है, stock at the commencement of the branch invoice price पे है, तो stock दिखा दे रहा है, यहां पे, तो 2 balance, कितने का है, 750, इसके बाद आगे देखा जाए, तो closing stock, by closing stock, कितने का है, 6,00,000, यह सब IP पे है, ठीक है, फिर देखे तो good sent कहता है, including goods, one lakh rupees, not yet receive, इसका मतलब भया, transit, अब transit का मतलब ऐसा नहीं है, कि किसी और branch ने भीजा, तभी transit होगा, माले, head office ने भीजा, तो वो, तो हम इसको नो, दो segment में अलग-अलग दिखा दे सकते हैं, यहां आपकी मर्जी, आप good sent पूरा ऐसे दिखा दो, that is, कितना है good sent, एक लाग है, और total छे लाग है, उसमें included है, कहता है कि, include goods invoice, एक लाग रुप है, but not receive, तो यहां पर आप चाहें, तो यहां पर छे लाग लिख दे, otherwise इसका दिखाने का थोड़ा से style अलग हो सकते हैं, सुरी पचास लाग है, एक लाग की बात नहीं कर रहा है, पचास लाग है, ठीक है, पचास लाग, तो पचास लाग रुपए ऐसा लिख सकते हैं, otherwise एक आपके पास option और भी available है, क्या सर, 49 लाग लिख ले, और एक लाग र है, लेकिन closing stock में थोड़ा साफधान रखना पड़ेगा आपको, कहता है, invoice कह दिया, इसने ब्रांच का और return goods head office by customer, return of goods to head office by customer of branch, एक यह बहुत important point, यह देखिए, यह point, normally होता क्या है, जैसे मान लेते हैं, कि मैं रानी बाग, रानी बाग में BTW, वही एक्जामपल ले लेते हैं, और NSP में भी BTW, NSP क्या है हमारा, branch है, और रानी बाग क्या है, सबसे पुराना head office है, तो एक customer ने समान ही हां से लिया था, लेकिन अगर वो इसको वापस करता, तो हम अपना stock बढ़ा लेते हैं, branch वाले क्या अगरते हैं, अपना stock को बढ़ा लेते हैं, लेकिन customer ने क्या अगरा है, इसको ना देके, वो directly किसको दे दिया, head office को, तो अब होता क्या, customer इसको वापस करता, तो हम अपने stock को इस side से बढ़ा लेते हैं, और उसके बाद फिर हम य दिखा दिया, और वही फिर हम ultimately क्या करेंगा, अपने पास तोड़ी रखेंगे, किसको वापस करेंगे, एचो के, वो इधर दिखा दे, समझ रहे बात, सर यह भी selling price, दोनों selling price पर है, तो दोनों side selling price पर होने की बज़े से impact निल हो गया, यहां पर, समझ में आ रही है, अब हमें customer ने direct वापस कर दिया, customer ने क्या बोला, भाई मैं तिरको नहीं दे रहा, तिरको ही दे रहा हूँ, तो अब branch के पास तो यह दोनों entry करने का मौका ही नहीं मिला ना, लेकिन branch इस entry को record करेगा, वो बोलेगा कि भाई मेरे पास sales return आया है, इधर लिखेगा, और sales return कितने का आया है, 2,50,000, और buy side में भी दिखाएगा return to store, 2,50,000, पहले यह बास समझे, क्यों करा इस नहीं सा, ठीक है, आप book में भी देखेंगे, तो आपको ऐसे दोनों site, देखने को मिलेगा, तो कुछ बच्चे confused होते हैं कि सर यह कहां से आया, पता नहीं, तो पहले आपको logic समझ है कि वाई हम ऐसा कर रहे हैं, तो आपको समझ में आएगा, दोनों site क्यों है, अभी करेंगे, आप मान लो, goods in transit के entry में इधर कर दी है, कर दी है, अब जो closing stock आएगा, 6,00, अब इसको buy ticket करेंगे, यह 5,00, इसमें, हमारे pass होगा, transit वाज़ा होगा, समझ महीं बात, आप इसकी entry कहीं नहीं भी दिखाते, तब भी चलता है, हाँ, अगर यहाँ पर कहता है, एक्स्क्लूड वर्ड को, एक्स्क्लूड कह देता है, तो ऐसे सिचुएशन में भई मेरे को 50 और एक लाग हलक से दिखाना बढ़ता है, समझ रहे हो बात को, पहले यह देखो, यह दोनों साइड आ गया भाई, रिटन, आपने वो, आप सोचोगा, सर अभी तक तो आपने कहा था एकी बार रिटन आएगा, और एक तीसरी साइड और आजाएगा, रिटन, डेटर में भी आ जाए, से रिटन लिखते हो ने डेटर में, आप सोचोगा, सर तीन तीन एंट्री हो रहा है, हुआ क्या, कस्टमर ने वापस किया, मैंने यहाँ दिखा दिया, मैंने यहाँ वापस कर दिया, यह ऐसे प्रोसेस समझें आप, ठीक है, अभी सेवेंटीन भी देख लेंगे, करें यह वाला इजी है, सेवेंटीन देख लेंगे, जो वो टप है, कौन सा, नहीं नहीं देखो, अगर वो ब्रांच को करता है रिटन, तो हमें एक एंट्री करेंगे, अगर लिखा हो सेल्स रिटन, तो मतलब भाई डेटर ने हमें दे दिया, हम इधर लिख लेते हैं, अब जो हमें सेम ही आएगा, लेकिन हम दिखा देते हैं, ताकि पता हो कि यह रिटन वाली एंट्री, ठीक है, और इस पर लोडिंग का भी कोई सवाल नहीं बनता है, वैसे, क्योंकि दोनों साइड हमारे क्या हो गया, अभी देखते हैं, आगे क्रेडिट सेल्स, तो क्रेडिट सेल्स इसके बाद कैसे सेल्स, तो पॉइंट फाइव लाइक, गुड्स प्लीफर्ड, पचास अजार, इसके बाद खुद कुश्चन कह रहा है, नॉर्मल लोंस, सेविंटी फाइव के, इसके बाद हैड ऑफिस, बुक्स 31 मर्च, अब ध्यान दीजिए, जो हमारे पास गुड्स अब इसको दिखाने का थोड़ा से स्टाइल बदल जाएगा, इसको तो हम पांच लाग लिख देंगे, और लिख देंगे हम गुड्स क्यूंकि रस्ते में अभी, इन ट्रांजिट, अब अब देखिए, यहां पर एक और डाउट आ सकता है, क्या पता, यह जो छे लाग क्योंकि इसने का, अगर यह कहता कि स्टॉक जो क्लोजिंग है, इंक्लूडिंग गुड्स इन ट्रांजिट, तो पांच और एक करते हैं, अभी नहीं बोला, तो इसका मतलब हम मान लेंगे, भीया, जो दुकान दारी के अंदर समान था, वो तो छे लाग का ही था, और एक ल लोटिंग दोनों पर निकलना है, समझ माई बात आपको, अब हमारा जो भी आंसर निकलता है, इधर सीडी तो निकलेगा नहीं, और डी की वन है, शौटेज निकल सकता है, है, तोटल क्या गया इसका, सब्सक्राइब साथ लाग, पचास लाग, तो साथ लाग, और माइनस बैंतालिस लाग, माइनस भाई लाग, माइनस भाई लाग, पचास अजार, साथ लाग, एक लाग पच्छतर अजार, यह क्या गया, सौटेज आ गया, इसका पॉन आ गया, इवर तो पॉन नहीं, ठीक है, अब हम लोटिंग की बात करते हैं, तो लोटिंग किस-किस पे निकलेगा, एक तो हमारा यह है, ओपनिंग स्टॉक, तो ओपनिंग स्टॉक भाई में आ जाएगा, इस्टॉक रिजर्व, वन भाई थ्री करेंगे, ट्विंटिफाइव, धाई लाक, और एक गुट सेंट पे, यह पॉइंट में आ जाएगा है, तो यह आगए 16,6,6,6,6,6 पूरा चला जाएगा, ठीक है, और टू में किस पे आ जाएगा सर, टू में आ जाएगा हमारा गुट्स प्लीफर्ड पे, स्टॉक रिजर्व, गुट्स प्लीफर्ड, तो पचास हजार पे, दिवेड थ्री, मैं लिख रहा हूँ यहां पे, टोटलिंग आपने करना है, 6,66 में पर जगह नहीं मिल रहा, और किस पे आ जाएगा, नॉर्मल दो लाख, और गुट्स इन ट्रांजिट पे, ट्रांजिट एक लाख पे, तो 33,39 कुछ आ जाएगा है, ना, एक लाख डिवाड़ेड बए 3, तो 0.33333 और एक शॉटेज पे आभी आ जाएगा, डिवाड़ेड बए 3, तो 58, तीन, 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 तो यह आगे हमारा टू, स्टाउक, डिजर्व, और सॉटेज पे, ने, गुट्स रिटन, नलिफाई होगे, ना, जो गुट्स रिश्टन था, कौन से रिटन, अभी रुख जाओ, रुख जाओ, पहले यहां तक देखू, यहां तक देखू, अब हमारा गुट्स रिटन की बात रही, तो गुट्स रिटन किस ने किया है, अब जो गुट्स रिटन कौन से वाले की, अब देखो यह भी रिटन है, और यह भी रिटन है, अब यह रिटन कौन सा मान रहे हैं, अच्छो का, तो इस वाले रिटन पर आप रहने का, और यह वाले रिटन पर तो हम, यह तो कस्टमर वाला है, ठीक है न, तो इसलिए हम कहां लिखें इसको, यह रिटन है, यह रिटन है, और इनके लोडिंग नीचे आ जाएगा, और कोई खर्चा दे नहीं रखा, तो मेरे खाल यह कुछ न तो हो जाएगा, इसमें जो सबसे में हमने क्या सीखा, यह एक तो रिटन वाला पॉइंट सीखा, कि कस्टमर अगर डायरेक्ट रिटन कर देता है, तो क्या करें, और एक क्या सीखा, गुट सेंड, ट्रांजिट, और नॉर्मल, और अबनॉर्मल, भागी का काम आप करोगे, मैं बता देता हूं, कि किस-किस का नीचे आने वाला है, सर, एक तो हमारा यह नॉर्मल लॉस तो नहीं रहेगा, यह अबनॉर्मल लॉस है, हमारा, प्लीफर्ड का वो नीचे आ जाएगा, और सॉटेज का आ जाएगा, यह दो आ जाएगा, ठीक ह कुश्चन नमबर 17 कह रहे हैं, बच्चे के सर, 17 एक बार देख लो, तो 17 देख लेते हैं, मुश्किल बता रहे हैं, तो एक बार देखिये 17, पढ़ लेते हैं, कहता भी है, एक ब्रांच है, डबलू, और ब्रांच है 20 परसेंट, दा ब्रांच सेल गुड्स for cash as well as credit, दा ब्र and cash sales, दोनों चीज़े भाई वो बात बात करता है, यहां पर main point है, हम अपने पास cash बचा के चलेंगे, कितना बचा के चलेंगे, 10,000, यानि जब भी हम बनाएंगे bank account, तो उसमें balance cd पहले से ही पता होगा, ठीक है, यानि यहां से हमारा cash और credit sales निकलेगा, ठीक है, अब क्योंकि ये date दे रहे हैं, आपको assets as follow, जो भी इसके पास assets है, during the year branch ने cash sales ये गिया, ये ये सारी चीज़े दिखा दी, अब January के अंदर, कहता है कि branch ने कुछ purchase new furniture किये, तो इसके उपर depreciation लगाना है आपको, तो जो January में खरीदा है, उसके उपर 3 महने का debt, और जो starting furniture है, इस मैं भी idea दे रहा हूं आपको बस, ठीका अलग-अलग debt लागा क्योंकि debt का rate नीचे दे रखा होगा, 16% तो इस वाले पर पूरे साल का लगा देना, इस पर दूसे हैं, और यहां पर देखो कहता है, प्रपेर branch account यानि पुराने वाले method है, तो इसलिए यहां पे stock account, furniture account और debtor account यह काफी important हो जाते हैं, और bank account important हो जाते हैं, क्योंकि पुराने वाले method में तो हम सारे के सारे assets लिखते थे और उसका CD भी इधर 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 लिखते थे हैं, तो आप bank account भी important हो जाएगा, कहता है branch expense 6000 रुपे outstanding cash in hand, कहता है outstanding, तो भई outstanding अब किधर आ जाएगा, जैसे हम हमारा opening balance इधर आता है, तो इधर चला जाता है closing, ऐसे ही यह last का date दे रहा है हमारा, कहता है 31 March को तो outstanding, यानि opening नहीं था, सरिफ closing यहाँ जाएगा, ठीक है, और diminishing balance method के हिसाब से depreciation लगना है, prepare, आपको क्या करना है, branch accounts, कहता है, and cash in hand was again 10,000 रुपीस, तो वही उपर वाली बा ठीक है, तो एक बार ये question पूरा try करना, इसमें bank account बनाओगे, वहाँ से पता है क्या निकल जाएगा, मेरे ख्याल वहाँ से remittance निकलेगा, कि कितना पैसा हम भेज रहे हैं, किसको, और book में शायद error है, यहाँ 0 वगएरा का आपको error देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने last year भ एक जीरो का ना था ऐसा के, गलत लगा दिया था, साइट चौदा लाख, यह बैलेंस CD जो है, जो है ना, चौदा लाख सतर हजार में बताजता हूं, कैश में गड़वर था किसमें था, कहीं तो गड़वर था, चलो मैं क्लास के अंदर ही करा हूंगा, यह question आपका ठीक है, गलती है, कहीं तो गड़वर था खुदा वार था हूंगा, यह बैदका जो है, जो है सकता हूंगा है, तो हैं जो है है, जो है विल दो है।